हमने मरना है, हमें क़यामत पे यकीन है, हमने मरना है, इसीलिए हमें <laughs> टेंशन मत लो।
Pakistan को इतना कमज़ोर मत समझे, हमारी Pakistan की फौज जो है वो नंबर वन फौज।
जंग करने की कंडीशन में ना इंडिया है, ना ईरान है, ना अफगानिस्तान है, ना हम है।
उनको उन्होंने भगा दिया तो हम तो उनके आगे कुछ भी नहीं। हमें चाहिए बजाय उनके लड़ने से टेबल पे बैठे बातचीत करें। अफगान Taliban जो थे वो हमारी भाई हैं। अब हम आ, हमारी आर्मी ने भी नो उनको पीछे सपोर्ट किया है।
और ये बात याद रखना कि आसिम मुनीर की जो पतलून है ये काबुल पे लटकाएंगे।
इंडिया ये चीज़ कभी नहीं चाहेगा कि Pakistan के जो अपने हमसाए हैं, बेशक वो अफगानिस्तान हो, ईरान हो, चाइना हो, उनके साथ अच्छे ताल्लुकात रहे।
तरफ Pakistan ने एयर स्ट्राइक किया तो दूसरी तरफ से मौजूदा अफगानिस्तान में तालिबानी प्रशासन ने जंग का मोर्चा ही खोल दिया है। Pakistan पर लगातार हमले पर हमले हो रहे हैं।
कि Pakistan के इंडिया के साथ तो ताल्लुकात ठीक हो सकते हैं, नॉर्मल हो सकते हैं, लेकिन Pakistan के अफ़गानिस्तान के साथ जो ताल्लुकात हैं वो ठीक होना नामुमकिनात में से एक है।
वो पोजीशन में ऐसे कि वो अपने मुल्क को तबाह करना चाहता है। Pakistan तो भीख मांग के गुजारा कर लेगा, वो कैसे मांगेंगे भीख?
बहुत कोशिश की, बड़ी मिन्नत समाजत की, बड़ी सफारती कोश सफारती कोशिशें की, दोस्त ममालिक ममालिक को भी दरमियान में डाला, वफ्द वहाँ भी गए, वहाँ के वफ्द यहाँ भी आए। मुतालबा एक ही था कि दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करें।
सिविलियन, वो भी सिविलियन, वो भी मुसलमान है, हम भी मुसलमान हैं। हमें चाहिए था कि ब्रदरहुड दिखाते, भाईचारा दिखाते और जो दूसरी ताकतें हैं, जो कुफर की ताकतें हैं, उनके ख़िलाफ़ लड़ते।
इससे फ़ायदा भारत को पहुंचेगा, अफगानों को नहीं पहुंचेगा। भारत कभी अफगानों का दोस्त नहीं हो सकता।
सुनने में आया कि अफ़गान फोर्सेस ने Pakistan के जो खुरम जो खुरम ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट है नॉर्थ वज़ीरिस्तान में और साउथ वज़ीरिस्तान में, जो लोग वहाँ पर बहुत सारी ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट्स हैं, वहाँ पे शेल्स मारे हैं।
साल से आपको मुसलसल ये बात बता रहा हूँ कि ये अफगानिस्तान में अपना नया दुश्मन ढूंढ रहे हैं, क्योंकि हिंदुस्तान अब इनका आका है, वहां पे सजदे करते हैं।
नमस्कार, आपका स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। दोस्तों, Pakistan की आर्मी ने या Pakistan की एयरफोर्स ने जोश में आकर अफगानिस्तान के अंदर एयर स्ट्राइक तो कर दी, लेकिन उसके बाद अफगान Taliban ने भी Pakistan की बॉर्डर पर फायरिंग खोल दी है और इसको लेकर पाकिस्तानियों की जो है ना एक तरीके से काफ़ी ज़्यादा डर का माहौल बन गया है कि अब क्या होगा, अब अफगान Taliban Pakistan के साथ क्या करने वाला है। तो इसी के ऊपर Pakistani media और पाकिस्तानी पब्लिक का जो रिएक्शन आ रहा है वो काफ़ी मज़ेदार है। वीडियो पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, मैं कई दफ़ा ये कह चुका हूँ कि Pakistan के इंडिया के साथ तो ताल्लुकात ठीक हो सकते हैं, नॉर्मल हो सकते हैं, लेकिन Pakistan के अफ़गानिस्तान के साथ जो ताल्लुकात हैं वो ठीक होना नामुमकिनात में से एक है। देखिए, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में एवरीथिंग is possible, लेकिन ये चीज़ मैं कंफर्म कह सकता हूँ कि इंडिया के साथ तो हम बैठ सकते हैं, और इंडिया because एक रिस्पॉन्सिबल सोबर नेशन है इन मैनी वेज, वो उनकी एक फॉरेन ऑफिस है, वो रिस्पॉन्सिबल है, but when it comes to Afghanistan, आप अफ़गानिस्तान के साथ नहीं बैठ सकते। और आप ये देख लीजिएगा, आज सुबह Pakistan ने अफ़गानिस्तान के अंदर एयर स्ट्राइक्स की हैं और ये खोस्त पक्तिका के बहुत सारे ऐसे इलाके थे जहाँ पे ये टीटीपी तहरीक Taliban Pakistan के जो लोग हैं वो छुपे हुए थे और ये Pakistan ने इस पर कोई कमेंट नहीं किया। Pakistan has not commented on this. लेकिन अफ़गान अथॉरिटीज़ पर्टिकुलरली जो शुएब शाहीन है, उनके स्पोक्स पर्सन सॉरी ज़बीउल्लाह जो है मुजाहिद, उन्होंने इस बात को ये कंफर्म किया है कि आज सुबह Pakistan ने पक्तिका और खोस्त के कुछ इलाके, ये वो इलाके हैं जहाँ पे टीटीपी की हाइड आउट्स हैं और बड़ी पुरानी है, ये कोई नई बात नहीं है कि Pakistan जो है वो Taliban के साथ नहीं बैठ सकता, टीटीपी के साथ, अफ़गान Taliban के साथ तो बैठ सकता है, टीटीपी के साथ नहीं बैठ सकता। ठीक है जनाब। सो इस चीज़ को जहन में रखना है हमने कि आपको ये जंग लड़नी पड़नी है। सो अफ़गान Taliban जो हैं वो आपकी कोई रहनुमाई नहीं करेंगे, कोई मदद नहीं करेंगे, वो टाइम बाय कर रहे हैं। अफ़गान Taliban को इस चीज़ का बड़े अच्छे से पता है कि जिन टीटीपी के लोगों के साथ मिलके उन्होंने अमेरिका के साथ जंग लड़ी, क्या वो उन्हें छोड़ देंगे? देखिए, अफ़गान Taliban को पता है कि इसी टीटीपी के ग्रुप्स को हमने इस्तेमाल करना है अलकायदा से लड़ने के लिए, इसी टीटीपी के ग्रुप को हमने इस्तेमाल करना है आ, आ, बाकी जो ममालिक के लोगों के साथ लड़ने के लिए, जब कभी कोई ऐसे ऑपरेशंस होते हैं। सो यहाँ पे इन चीज़ों को समझने की ज़रूरत है।
अफगानिस्तान एक इस्लामी कंट्री है, हम भी इस्लामी जमहूरिया Pakistan है। हम कहते हैं मुसलमान मुसलमान का भाई, और एक वक्त तक हम Pakistan में ये नारा सुनते रहे हैं कि अफ़गानी और पाकिस्तानी भाई भाई हैं। ऐसी क्या वजह हुई कि आज अफ़गानी और पाकिस्तानी एक दूसरे पर एयर स्ट्राइक कर रहे हैं? ज़ाहिर अफ़गानिस्तान भी अब खामोश नहीं बैठेगा। अफ़गानिस्तान की अगर हम बात करें, चालीस साल तक अफ़गानिस्तान एक ऐसी कौम है जो हालत जंग में रही है। Pakistan तो मेरा ख्याल है अपनी मईशत की जंग से निकल आए तो बड़ी बात है।
बिल्कुल ऐसे ही है। अब बीस साल चालीस साल आपने बताया, उन पे जुल्म ही होता हुआ है, हमने तो यही देखा है। अब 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 हम अब बीइंग अ मुस्लिम, वो भी मुस्लिम है, हमें चाहिए कि मुस्लिम ब्रदरहुड होना चाहिए। हाँ। अब इस हद तक उन पे जुल्म हुआ है, हम अमेरिका बहादुर की झोली में जा बैठे थे, हमारे जनरल मुशर्रफ, अगर आप मेरा नाम चलवा दें ये बात, अब बात उनकी उन पे ही जाके ख़त्म होती है, आपको भी पता है। तो कसूर सारा उनका है, हम तो एज ए सिविलियन, वो भी सिविलियन, वो भी मुसलमान है, हम भी मुसलमान हैं। हमें चाहिए था कि ब्रदरहुड दिखाते, भाईचारा दिखाते और जो दूसरी ताकतें हैं, जो कुफर की ताकतें हैं, उनके ख़िलाफ़ लड़ते। लेकिन आज इस मुकाम पे हमें लाके खड़ा कर दिया कि हम आपस में लड़ रहे हैं। अब हम उनके मुसलमानों को मार के हम ये कह रहे हैं जी कि हमने बहुत बड़ी अफ़गानिस्तान में स्ट्राइक कर दिया है जी, दहशतगर्दों को मार दिया है। इससे हमें आज तक क्या फ़ायदा है? हमने तो बड़े दहशतगर्द मारे हैं। क्या दहशतगर्दी रुकी है हमारे मुल्क में? नहीं रुकी, आज तक नहीं रुकी।
अब आप देखें ना कि हमने अपने मुल्क से दहशतगर्दी ख़त्म करने के लिए कितने अफ़गानियों को मुल्क बदर कर दिया। यकीन करें वो रोते पीटते हुए यहाँ से गए हैं कि हम कहाँ जाएं, हमारे यहाँ कारोबार है, सालों साल से हमारी फैमिलीज, हमारे ख़ानदान यहाँ पर आबाद हैं, लेकिन हमारे मुल्क ने कहा नहीं जी नहीं, हमने इनको निकालना है क्योंकि हमारे मुल्क में दहशतगर्दी इन्हीं की वजह से हो रही है। और फिर अब उसके बाद आपको पता है Pakistan के जो सात सोल्जर जो हैं वो शहीद हो गए हैं, जिनमें से दो सीनियर ऑफिसर्स थे, और उस उनका जब नमाज जनाजा अदा की गई तो हमारे प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा कि हम इसका बदला लेंगे, और रातों रात अफगानिस्तान से बदला लिया गया।
अब उनसे उनसे बंदा पूछे जब ये बात कर रहे थे वो कितना डरे हुए थे। अब उनके चेहरे के तासुरात बता रहे थे कि वो जो बात कर रहे हैं उनकी बात है नहीं, वो जो बात कर रहे हैं पीछे उनकी बात आगे आगे वो कैमरा के कर देते हैं। अब या तो वो खुद सामने है ना जो बात ये करते हैं। हम तो यही कहें, मैं तो यही कहूँगा कि उनके साथ जुल्म हुआ है, अब खुदारा सब बस कर दें, अब अपने मुल्क पे ध्यान दें, आप मईशत को ठीक करें, दहशतगर्दी आपसे कंट्रोल नहीं हो रही, बीस बाईस पच्चीस साल हो गए जब से हम बड़े हो रहे हैं यही सुनते आ रहे हैं। होता है
लगता है अफगानिस्तान इसका मज़ीद किस तरह से जवाब देगा, क्योंकि Pakistan और अफगानिस्तान के जो चेक पोस्ट हैं वहाँ पर तो फायरिंग का सिलसिला शुरू हो गया है।
वो गैरतमंद कौम है, सीधी बात बताऊँ आपको मैं, तो वो तो पीछे हटने वाले नहीं है। उन्होंने अमेरिका को भगा दिया है, अमेरिका को नहीं, नेटो, पूरी एक नेटो थी, पता नहीं बीस तीस पैंतीस मुल्कों की जो फौज आई हुई थी, उनको उन्होंने भगा दिया। तो हम तो उनके आगे कुछ भी नहीं। हमें चाहिए बजाय उनके लड़ने से टेबल पे बैठे बातचीत करें। अफ़गान Taliban जो थे वो हमारी भाई हैं। अब हम हमारी आर्मी ने भी नो उनको पीछे सपोर्ट किया है अमेरिका को भगाने में। अब वो एक ऐसी मोमेंट थी जब अमेरिका यहाँ से गया ना, बजाय आप उनको उनके साथ बैठ के इंडिया जैसे हमारा दुश्मन अव्वल दुश्मन है, आप उसके ख़िलाफ़ उनको इस्तेमाल कर सकते थे। मैं कैमरे पे ये बात कर रहा हूँ, लेकिन जो बातें होती हैं बंद कमरों में वो यही होती हैं कि आपने बजाय उनको इस्तेमाल करने के दूसरों के ख़िलाफ़ उन्हीं से लड़ पड़े हैं,
और इंडिया उन्हें सपोर्ट कर रहा है।
सपोर्ट कर रहे हैं। अब देखिए जो पिछली गवर्नमेंट थी अफ़गान Taliban से पहले आ, आ, इंडिया ने अफ़गानिस्तान में इन्वेस्टमेंट की, उधर अपना असर रसूख बढ़ाया। अब उन्होंने जब देखा कि Taliban के साथ इनकी बजाय ये कि Taliban के साथ Pakistan बैठता, ये उनसे लड़ रहा है अमेरिका के कहने पे, तो उन्होंने उसका भरपूर फ़ायदा उठा रहे हैं।
दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और दोस्तों जो मामला है ना वो ये है कि अभी एक दो दिन पहले Pakistan की सेना ने क्या किया कि अफ़गानिस्तान के अंदर एयर स्ट्राइक कर दी। पाकिस्तानी सेना का तो ये कहना है कि उसने जो है ना आतंकवादियों के ऊपर एयर स्ट्राइक की है, लेकिन अफ़गान Taliban का कहना है कि Pakistan की जो वायुसेना है उसने सिविलियंस के ऊपर जो है ना बमबारी की है और बताया जा रहा है कि लगभग आठ सिविलियन की इसमें जान चली गई है। अब इसके बाद अफगान Taliban ने Pakistan को वार्निंग दे दी है और कहा है कि इसके जो अंजाम है ना वो आपको भुगतने पड़ेंगे। और हम देख रहे हैं जो रिपोर्ट आ रही है उसके अनुसार अफगान Taliban ने बॉर्डर के ऊपर फायरिंग भी खोल दी है और Pakistan की जो चेक पोस्ट है वहाँ पर बॉर्डर पर जो पोस्ट होती है उसको निशाना बनाया है और लगातार वहाँ पर फायरिंग की जा रही है। अब पाकिस्तानी पब्लिक और Pakistan की मीडिया का जो रिएक्शन निकल कर आ रहा है वो आपने इस वीडियो के अंदर भी देखा है कि एक डर का माहौल बन चुका है Pakistan के अंदर, क्योंकि उनको ये पता है कि अफ़गानियों के ऊपर जुल्म करने में Pakistan ने अमेरिका के साथ मिलकर किस प्रकार से डॉलर कमाए और अफ़गानियों के ख़िलाफ़ काम किया। और दूसरा उनको ऐसा भी है कि जो अफ़गानी है वो तो पिछले कई सालों से लड़ते रहे हैं अमेरिका के साथ, तो लड़ने में उनका तो कोई तोड़ है नहीं। तो अगर वो अफ़गानी Pakistan की टेरिटरी में घुसते हैं या जंग का ऐलान करते हैं आने वाले समय में, तो Pakistan की जो सेना है ना वो बॉर्डर छोड़कर भाग खड़ी होगी, क्योंकि लड़ ये लोग सकते नहीं हैं। बाकी आपने पूरी वीडियो देखी है, अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।